नमस्कार साथियों, अभी मैं कलाधर मंडल कलाधर मंडल जदयू से उम्मीदवार थे और रुपौली विधानसभा क्षेत्र में उपचुनाव हो रहा था और नीतीश कुमार ने विश्वास जताकर इनको टिकट दिया था और चुनाव में ये एकदम मजबूती से अपना दावेदारी पेश किए थे और चुनाव भी और रुपौली जनता के बीच में जाकर और पूछते हैं, सर हमारे पास में मौजूद हैं कलाधर मंडल जी, क्या कुछ कमी रह गई चुनाव सर आप हार गए रुपौली विधानसभा क्षेत्र से और आपका बात जो है रुपौली की जनता सुनना पसंद कर रही है, चुनाव के बाद क्या कुछ कहाँ कमी रह गई जो चुनाव हार गए? लगातार आप बोल रहे थे कि हम चुनाव जीत रहे हैं, जीत रहे हैं और आपको भी विश्वास हो रहा होगा कि जहां भी आप रुपौली में जाते होंगे तो लोग कहते होंगे कि हाँ हम आपको ही वोट देंगे। क्या कुछ कमी रह गई जो आप चुनाव हार गए?
माननीय मुख्यमंत्री जी का मुझे आशीर्वाद मिला और काफ़ी मजबूती के साथ मैं चुनाव में आया और जनता का भी मुझे भरपूर आशीर्वाद मिला। बात बची चुनाव हारने की। चुनाव हारने में मेरा मानना है कि निर्दलीय उम्मीदवार शंकर सिंह जी जनता को छलने का काम किया है। उन्होंने महागठबंधन के वोटरों के बीच जाकर कहा कि मैं जीतकर कांग्रेस में जाऊंगा और एनडीए के जो वोटर्स हैं, जदयू, लोजपा या बीजेपी जो हो, उनके बीच जाके बोला करते थे मैं जीतकर एनडीए के साथ जाऊंगा, क्योंकि मैं पहले से भी लोजपा प्रत्याशी हूं। तो दोनों दलों को छलने का काम इन्होंने किया है। भोली जनता इनके झांसा में आकर इन्हें वोट दिया, इन्होंने लुभाने लुभा के वोट लेने का काम कर लिया। इसमें इनका बहादुरी रहा है, जिसे मैं क्षणिक मानता हूं। लेकिन अस्थाई वोटर्स जो हैं, जो नीतीश कुमार के विकास को और उनके विचार को मानते हैं, उन वोटरों का मुझे भरपूर सहयोग मिला है, आशीर्वाद मिला है।
आपका दो बार आप चुनाव लड़े, पहले छह हजार था, उसके बाद आप लगातार देखिए कि लग रहा था पांचवें राउंड तक आपकी दावेदारी मजबूत थी, पांचवें के बाद स्थिति गड़बड़ हो गया। क्या जनता का जनादेश क्या आपके पक्ष नहीं था?
देखिए, बिल्कुल जनता का जनादेश मेरे पक्ष में था और मैं पहले भी बोल चुका हूं कि निर्दलीय उम्मीदवार लोगों को छल करके वोट बटोरने में कामयाब रहे हैं। और जहां तक सवाल रही जनता में फ़िलहाल जीतने के बाद और एनडीए के साथ हाथ मिलाने के लिए जो गए हैं निर्दलीय विधायक शंकर सिंह जी तो हमको लगता है क्षेत्र में काफ़ी हलचल मचा हुआ है। तरह तरह का लोग बात उनके प्रति बोला करते हैं। उससे खैर मेरा कोई लेना देना नहीं है। मैं 2025 के लिए मजबूती से अपने क्षेत्र में भ्रमण कर रहा हूँ, जनसंपर्क कर रहा हूँ।
2000 कर रहे हैं 2025 में फिर से चुनाव लड़िएगा।
निश्चित रूप से 2025 में चुनाव लड़ेंगे। माननीय मुख्यमंत्री जी का आशीर्वाद मेरे साथ है।
चुनाव हारने के बाद नीतीश कुमार से मिले हैं आप?
निश्चित जाके मिले और क्षेत्र का जो जायजा है वह मैं स्पष्ट रूप से उनके साथ बैठकर उन्हें अवगत कराने का काम किया हूँ। माननीय मुख्यमंत्री के साथ जितने भी वरिष्ठ मंत्रीगण हैं, सबों से मैंने अपना परिस्थिति से अवगत कराया और उन्होंने मुझे कहा कि चुनाव आप नहीं हारे हैं, जनता का आपको काफ़ी आशीर्वाद मिला है, अगर कुछ कमी रहा है तो उसका खोज करना है और उस कमी को मजबूती से पूरा करना है। दो हज़ार देखिए, जहाँ तक रुपौली विधानसभा के जनता की मांग का सवाल है तो तरह तरह के आवश्यकता विभिन्न क्षेत्रों पर अलग अलग हैं और उन्होंने आनन फानन में हर जगह जनता के बीच कहा है कि मैं आपके आवश्यकता का पूर्ति निश्चित रूप से हंड्रेड परसेंट करने का काम करूँगा।
किसने कहा है?
निर्दलीय विधायक शंकर सिंह जी कहे हैं।
जी।
तो मैं भी कहूँगा कि आप जनता के बीच में जो वादा किया है, आपका दायित्व बनता है उसे पूरा करने का, उसे पूरा करें और जनता के मान सम्मान को देखते हुए उसे पूरा करने का काम करें।
अंतिम सवाल है, और रुपौली से और बेदाग छवि और साफ छवि है इनका, अभी तक इसमें कोई मुकदमा दर्ज नहीं है और ये लगातार मिलनसार व्यवहार के हैं और जनता के बीच में जाते हैं और ये बे, बेबाक बोलते हैं और पहले टीचर थे और मुखिया भी रहे हैं। सर एक बात बताइए, तो आप पहले मतलब पहले इकसठ सौ वोट आया, फिर आप चुनाव लड़ रहे हैं और जो पहली चीज जनता ने आपको दो नंबर पे भेज दिया है, तो फिर इतना जोश और जुनून जज्बा चुनाव में कहाँ से लाते हैं? फिर आपको इतना जुनून है कि नहीं इस बार हम विधायक बनेंगे और बनके जनता का सेवा करेंगे, क्या बात है? क्यों यह जुनून चढ़ा हुआ है कि विधायक बनेंगे? बताइए सर।
देखिए, शुरू से ही मेरा अपना सोच रहा है कि मैं लोगों का सेवा करूँ, लोगों का सहयोग करूँ।
मैं 2001 में मुखिया बना था।
जी।
2001 से 6 तक मुखिया के पद पर रहा। सात के जनवरी 15 जनवरी को हम शिक्षक में योगदान किए और शिक्षक में रहते हुए भी हमें जनता का सेवा करने का मौका मिलता था और मैं बराबर उनके सुख दुख का ख्याल रखता था, चाहे वो प्रखंड का काम हो या गांव समाज में सामाजिक पंचायती का सवाल हो, उस पर मैं भरपूर अपने दिलो जान से मेहनत करके लोगों के बीच बैठकर उनका निष्पादन करने का काम किया करता था, जिस कारण लोग शिक्षक कार्यकाल में भी हमारे विद्यालय पर आ जाते थे और कहीं ना कहीं मैं विद्यालय में शिक्षा कार्य में बाधित हो जाता था। धीरे धीरे मेरे मन में यह भाव पैदा होने लगा कि मैं शिक्षक पद पर रहकर शिक्षक का सभी काम भली भांति पूरा नहीं कर पाता हूँ। इससे अच्छा है कि मैं जनता से दूर नहीं हो सकता हूँ। जनता के सेवा के लिए अगर मुझे शिक्षक पद से त्याग पत्र देकर और ऊंचे स्तर का राजनीति कर मैं जनता का सेवा करने का काम करूंगा। बस इसी मंशा से मैं शिक्षक पद से त्याग दिया और 2020 में निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में रुपौली से चुनाव लड़ा। मुझे छह हजार एक सौ संतानवे वोट प्राप्त हुआ था, लेकिन लोगों में जो जुनून था, लोगों में भी जो मेरी प्रति श्रद्धा था, सहानुभूति था, उससे लगता था कि आज न कल निश्चित रूप से जनता हमें जग, जगह पर पहुंचाएगी और मैं जनता का काम करूंगा, सेवा करूंगा। और ऐसा ही हुआ। मेरे मनोदशा कहिए या मेरे मेहनताना का मुआवजा कहिए, माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का मुझे आशीर्वाद मिला, एनडीए का आशीर्वाद मिला और मुझे सहज रूप से उनका सिंबल मिला, जिस सिंबल से मैं चुनाव लड़ा और जनता ने काफी जोर शोर से हमें वोट देने का काम किया। मैं जीत के अप्रोचिंग पॉइंट पर आके अटका हूं और मुझे लगता है जो जीतने वाला है निर्दलीय उम्मीदवार, मुझे उनसठ हजार पांच सौ कुछ मत प्राप्त हुए हैं।
कितना वोट आया था? आठ हजार से अधिक वोट से आप हार हुए।
हाँ, बेरासी सौ वोट से हम उनसे हारे हैं, जो कि मुझे लगता है वह बेरासी सौ वोट नहीं, पच्चीस सौ तीस हजार वोट उन्होंने छल करके लेने का काम किया है।
जी।
पर्दा साफ होगा और वह वोट मेरे साथ होगा, मेरी जीत होगी
मतलब अगले बार आप अधिक वोट से जीतेंगे। जी।
निश्चित रूप से।
ये थे कलाधर मंडल और इस वीडियो को इतना शेयर कीजिएगा ताकि रुपौली की महान जनता के पास में ये जा पाए कि कलाधर मंडल ने क्या कहा है चुनाव हारने के बाद। बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, रुपौली विधानसभा क्षेत्र से ताल ठोक दिए हैं कलाधर मंडल जी और उनका कहना है यह मेरा जो जीवन है जनता के बीच में सेवा के भाव से रहेगा, जब तक मेरा जीवन रहेगा तब तक लोगों के बीच हम सेवा का काम करते रहेंगे। बने रहिए इंजीनियर अमित पंडित के साथ। जय हिंद।